नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री Hemant Soren चार दिन बाद रांची लौटे। मुख्यमंत्री Hemant Soren चार दिन के दिल्ली प्रवास से मंगलवार दोपहर बाद रांची लौट आए। उनके साथ उनकी पत्नी गांडे विधायक कल्पना सोरेन भी लौट आई हैं। रांची एयरपोर्ट पर पत्रकारों से बातचीत के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात पर सवाल किए गए। इस पर सीएम ने कहा है कि संघीय ढांचे में ऐसी मुलाकात जरूरी है। प्रधानमंत्री देश की सरकार चला रहे हैं, हम राज्य की सरकार चला रहे हैं। हम उनका सम्मान करें और वो राज्य को सम्मान दे, ऐसा होता रहना चाहिए। उल्लेखनीय है कि दिल्ली प्रवास के दौरान हेमंत ने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की है। इसके अलावा वे कांग्रेस की पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी, दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल की पत्नी सुनीता केजरीवाल, आपके वरिष्ठ नेता संजय सिंह और सांसद पप्पू यादव से भी मिले हैं। साथ ही वहां से वाराणसी और मिर्जापुर जाकर काशी विश्वनाथ और मां विंध्यवासिनी का दर्शन पूजा भी की है। बैक टू स्कूल अभियान शुरू, ड्रॉप आउट बच्चों को लाने की तैयारी। झारखंड में विद्यालय से बाहर और ड्रॉप आउट बच्चों को विद्यालय लाने के लिए बैक टू स्कूल अभियान की शुरुआत मंगलवार से शुरू हुई है। बैक टू स्कूल अभियान को लेकर राज्य शिक्षा परियोजना परिषद में राज्य स्तरीय उन्मुखीकरण कार्यशाला का आयोजन किया गया। कार्यशाला में झारखंड शिक्षा परियोजना निदेशक आदित्य रंजन ने अभियान के दौरान विद्यालयों को संचालित बाल सांसद, माता समिति, विद्यालय प्रबंधन समिति, जल सेना व इको क्लब की सक्रिय भागीदारी सुनिश्चित करने को कहा। इस अभियान की मॉनिटरिंग गूगल लिंक व पोर्टल के माध्यम से होगी। उन्होंने कहा है कि जो बच्चा स्कूल में अनामांकित हैं उसे विद्यालय लाने और जो नामांकित बच्चे हैं उनकी शत प्रतिशत उपस्थिति बनाए रखना विद्यालय के साथ साथ पदाधिकारियों की भी जिम्मेदारी है। इस अभियान में लापरवाही या ढिलाई बरतने वाले विद्यालयों के विरुद्ध कड़ी कार्रवाई करने का निर्देश दिया गया है। राज्य में प्रारंभिक स्कूलों के शिक्षकों की मांगे रिक्तियां। प्रारंभिक स्कूलों में शिक्षकों के कार्यरत और रिक्त पदों की संख्या स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने सभी जिलों से मांगी है। शिक्षा विभाग के संयुक्त सचिव नंद किशोर लाल ने जिलों से एक अगस्त के आधार पर पदों की संख्या मांगी है। इसमें सहायक शिक्षकों की काउंसलिंग और अंतर जिला स्थानांतरण के बाद रिक्तियों की स्थिति मांगी गई। इंटर प्रशिक्षित वेतनमान ग्रेड पे बयालीस सौ के स्वीकृत पद, कार्यरत पद और खाली पदों की संख्या भी मांगी गई है। इसमें अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, सामान्य, अत्यंत पिछड़ा और पिछड़ा वर्ग की जानकारी देनी है। वहीं स्नातक प्रशिक्षित वेतनमान ग्रेड पे छियालीस सौ के लिए विषयवार और कोटिवार जानकारी देनी है। इसमें भी स्वीकृति, कार्यरत और खाली पदों की संख्या देनी है। इसमें सीधी नियुक्ति और प्रोन्नति से भरे जाने वाले पदों की अलग अलग जानकारी मांगी गई है।
गढ़वा में तेज रफ्तार पिकअप ने ऑटो को मारी टक्कर, दो बच्चों की मौत। राष्ट्रीय राजमार्ग पचहत्तर बाईपास सड़क पर गढ़वा थाना क्षेत्र के करमडी फोर लेन क्रॉसिंग के समीप पिकअप व ऑटो की टक्कर में ऑटो में सवार दो स्कूली छात्रों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि ऑटो चालक समेत पाँच लोग घायल हो गए हैं। इस घटना से आक्रोशित ग्रामीणों ने पिकअप को आग के हवाले कर दिया, जबकि मामले को शांत कराने पहुँची पुलिस के साथ भी ग्रामीणों ने झड़प की है। ग्रामीण पुलिस को लक्ष्य कर पत्थरबाजी करने लगे। भीड़ को नियंत्रित करने के लिए पुलिस ने लाठीचार्ज किया और आँसू गैस के गोले छोड़े गए। इससे कई ग्रामीणों को भी चोट लगी है। पुलिस ने भीड़ को खदेड़ने के क्रम में छह सात ग्रामीणों को हिरासत में भी लिया है, जबकि पुलिस हिरासत में लिए गए दो ग्रामीणों को इलाज के लिए सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया है। मध्य अफ्रीका में चार महीने से फंसे हैं Jharkhand के 27 मजदूर। Jharkhand के बोकारो, हजारीबाग और गिरिडीह जिले के 27 प्रवासी मजदूर मध्य अफ्रीका के कैमरून में फंसे हुए हैं। चार माह से उन्हें कंपनी द्वारा मजदूरी नहीं दी जा रही। इस कारण उनके सामने खाने पीने का संकट खड़ा हो गया है। मजदूरों ने सोशल मीडिया पर वीडियो शेयर कर अपनी हालात बयां की है और सरकार से वतन वापसी की गुहार लगाई है। बता दें, Jharkhand की महिला एवं बाल विकास मंत्री बेबी देवी ने इस मामले में सोशल मीडिया एक्स पर विदेश मंत्री एस जयशंकर से इनकी वतन वापसी में मदद का आग्रह किया। बोकारो जिले के पेक नारायणपुर थाना क्षेत्र के कडरू खुट्टा के मोहन महतो, डेंगलाल महतो, गोविंद महतो, चूरामन महतो शामिल हैं। मृतक बच्चों के घर पहुँचे मंत्री मिथिलेश, कहा पुलिस पर हमला करना गलत। गढ़वा जिले के सदर थाना क्षेत्र के डुमरो गाँव में मंगलवार को हुई भीषण सड़क हादसे में दो बच्चों की मौत एवं पुलिस पर हमले के बाद गढ़वा का स्थानीय विधायक सह मंत्री मिथिलेश ठाकुर घटनास्थल पर पहुँचे। मंत्री ने घटनास्थल का जायजा लेते हुए मृतक बच्चों के घर गए और परिजनों से मिलकर उन्हें ढांढस बढ़ाया एवं हर संभव मदद का भरोसा दिया है। इस मौके पर ग्रामीणों ने मंत्री मिथिलेश ठाकुर से एक सर्विस रोड की मांग की है ताकि इस तरह की दुर्घटना से बचा जा सके। वहीं मंत्री ने कहा है कि हमारे विधानसभा क्षेत्र में एक दुखदाई घटना घटी है, हम परिजनों से मिलकर उन्हें सांत्वना दिया है। परिजन को सरकारी प्रावधान के अनुसार जो लाभ होगा वो उन्हें मिलेगा। उन्होंने कहा है कि घटना के बाद पुलिस पर हमला करना गलत है। कुछ लोग हैं जो इस घटना को अंजाम देकर बाकी लोगों को बदनाम किए हैं। हमने पुलिस को यह निर्देश दिया है कि बेगुनाह कोई फंसे नहीं। इनामी नक्सली जया मांझी गिरफ्तार। धनबाद से बड़ी खबर है, जहाँ 25 लाख के इनामी कुख्यात नक्सली जया उर्फ चिंता को गिरिडीह पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर असरफी अस्पताल से गिरफ्तार कर अपने साथ ले गई। गिरफ्तार महिला नक्सली एक करोड़ के इनामी नक्सली प्रयाग मांझी उर्फ विवेक लेतरा की पत्नी है। बता दें कि गिरफ्तार हुई महिला नक्सली Bihar Jharkhand special area committee की सदस्य थी। असरफी अस्पताल में गुपचुप तरीके से इलाज करा रही थी। पुलिस को जब इसकी भनक लगी तो इसके बाद धनबाद पुलिस पूरे अस्पताल को अपने कब्जे में ले लिया। इसके बाद गिरिडीह पुलिस धनबाद पुलिस के सहयोग से अस्पताल पहुंचकर नक्सली जया को कड़ी सुरक्षा के साथ अपने साथ पकड़कर ले गई है।
खतियानी मूलवासी की बैठक में 1932 लागू करने पर जोर। खतियानी परिवार की बैठक चौपारण प्रखंड में की गई। बैठक में सर्वसम्मति से 1932 का खतियान Jharkhand में लागू करने, आधुनिक एवं रोजगार परक शिक्षा पर जोर, Jharkhand की राजनीति में झारखंडियों को विशेष स्थान देने पर विचार विमर्श किया गया। इसके साथ ही Jharkhand विधानसभा चुनाव में खतियानी परिवार के प्रत्याशी उतारने, चौपारण बहेरा आश्रम में अवैध तरीके से हड़पी जा रही जमीन पर आंदोलन करने, किसी बाहरी प्रत्याशी को अपना मत नहीं देने का निर्णय लिया गया। मौके पर मोहम्मद हकीम, डॉक्टर सीपी सदंगी उपस्थित थे। बड़का गांव में जुलूस मार्ग को लेकर बवाल पथराव। बड़का गांव के सोनपुरा गांव में महोदी के जुलूस मार्ग को लेकर मंगलवार को बवाल हुआ है। पुलिस के सख्ती के खिलाफ कुछ लोगों ने पथराव किया। इसमें बड़का गांव बीडीओ जितेंद्र मंडल और ग्रामीण भोला महतो चोटिल हो गए हैं। इसके बाद पुलिस ने बल प्रयोग करते हुए भीड़ को खदेड़ा। आंसू गैस के गोले भी छोड़े गए। घटना से इलाके में तनाव है। बोकारो आईजी और हजारीबाग एसपी कैंप कर रहे हैं। दरअसल जुलूस मार्ग को लेकर अनशन कर रहे लोगों को पुलिस ने हटा दिया था। साथ ही धरने का नेतृत्व कर रहे अमन और संजय को गिरफ्तार कर लिया था। विरोध बढ़ने पर पुलिस प्रशासन की टीम ने सोनपुरवा में मंगलवार को घर घर तलाशी ली। इस दौरान कुछ ग्रामीणों की पिटाई भी कर दी गई है। राज्य में घुसपैठियों की आदिवासी बेटियों से शादी नहीं हो हेमंत। असम के मुख्यमंत्री और भाजपा Jharkhand विधानसभा चुनाव के सह प्रभारी हिमंत बिस्वा शर्मा दो दिवसीय संगठनिक दौरे पर मंगलवार को Jharkhand पहुंचे। रांची में एयरपोर्ट पर मीडिया से बातचीत में उन्होंने Jharkhand की वर्तमान सरकार को उखाड़ फेंकने की बात कही। इसके बाद उन्होंने पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार तोरपा और खूंटी विधानसभा क्षेत्र के कार्यकर्ता अभिनंदन एवं विजय संकल्प सभा को संबोधित किया। संबोधित में हिमंत बिस्वा शर्मा ने कहा है कि हेमंत सरकार घुसपैठियों के संरक्षण में जुटी है। भगवान बिरसा मुंडा सिद्धू कान्हू की धरती घुसपैठियों की धरती बन रही है। संताल परगना की डेमोग्राफी बदल गई है। लव जिहाद, लैंड जिहाद चरम पर है। आदिवासी बेटियों से बांग्लादेशी घुसपैठिए शादी कर जमीन कब्जा रहे हैं। उन्होंने कहा है कि राज्य में ऐसा कानून बने जिससे घुसपैठिए आदिवासी बेटियों से शादी नहीं कर सके। भाजपा नेताओं का काम समाज में सिर्फ भेदभाव फैलाना झामुमो। झामुमो ने भाजपा के विधानसभा चुनाव प्रभारी व केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान और सह प्रभारी असम के सीएम हिमंत बिस्वा शर्मा पर तंज कसा है। झामुमो महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने मंगलवार को पार्टी कार्यालय में पत्रकार वार्ता के दौरान सवाल किया है कि क्या हेमंत को असम में बाढ़ की स्थिति नहीं दिख रही? वहां 180 से अधिक लोगों की मौत हुई है, कई हजार लोग बेघर हो गए हैं। Jharkhand में सदियों से बसे लोगों के बीच आपसी सौहार्द कायम है, भाईचारा है। भाजपा का काम ही भेदभाव फैलाना है, लेकिन Jharkhand की जनता भाजपा के ऐसे नापाक इरादों से भलीभांति वाकिफ है।
उन्होंने हेमंत से सवाल किया है कि असम में एनआरसी में वहां के बड़ी संख्या में हिंदू संप्रदाय के लोगों का नाम रजिस्टर में नहीं चढ़ा। शर्मा को सीसीए और एनआरसी की वस्तुस्थिति पर बातें रखनी चाहिए। सुप्रियो ने आरोप लगाया है कि हेमंत को Jharkhand में नफरत की राजनीति को बढ़ावा देने के लिए बुलाया गया है। उन्होंने हेमंत से कहा है कि Jharkhand में नफरत न फैलाए और जाकर असम को देखे। पीजीटी शिक्षकों को 31 तक योगदान देने का निर्देश। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने प्लस टू स्कूलों के लिए नवनियुक्त चौदह सदस्यीय स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षकों का पदस्थापन कर दिया है। शिक्षा विभाग ने नवनियुक्त शिक्षकों को पहले संबंधित जिले के जिला शिक्षा पदाधिकारी के कार्यालय में योगदान देने का निर्देश दिया। इसके बाद वे पदस्थापित स्कूल में योगदान देंगे। सभी शिक्षकों को 31 जुलाई तक योगदान करना अनिवार्य है। बता दें, स्थापना समिति की अनुशंसा पर इन शिक्षकों का पदस्थापना किया गया है। इसमें हिंदी विषय के एक सौ अठासी, संस्कृत के एक सौ ग्यारह, अंग्रेजी के दो सौ छब्बीस, इतिहास के दो सौ, वाणिज्य के दो सौ चालीस, अर्थशास्त्र के एक सौ नवासी और गणित विषय के दो सौ छियासी शिक्षक हैं। बारह जुलाई को इन्हें मुख्यमंत्री Hemant Soren ने नियुक्ति पत्र दिया था। बीआरपी सीआरपी का पचासी सौ तक बढ़ा मानदेय। Jharkhand के प्रखंड साधन सेवी और संकुल साधन सेवियों को मानदेय बढ़ गया है। राज्य सरकार ने पचासी सौ रुपये तक मानदेय में बढ़ोतरी की है। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग के प्रभारी सचिव उमाशंकर सिंह ने मंगलवार को इसका संकल्प जारी कर दिया है। प्रशिक्षित बीआरपी को वर्तमान में सत्रह हज़ार पाँच सौ मानदेय मिलता था। इसके मानदेय में पचासी सौ रुपये की वृद्धि कर दी गई है। वहीं अनुश्रवण भत्ता बारह सौ और तीन सौ रुपये मोबाइल भत्ता हर माह दिया जाएगा। अब इन्हें हर माह सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपये मिलेंगे। वहीं अप्रशिक्षित बीआरपी को सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये मिलता था। इनमें आठ हज़ार की वृद्धि की गई है। अब इन्हें छब्बीस हज़ार रुपये मिलेगा। रांची मेले में घुसी स्कूल बस के धक्के से बवाल। रांची के विधानसभा के समीप बस के धक्के से मंगलवार को दो महिला को धक्का लगा है। इस हादसे में दोनों महिलाएं गंभीर रूप से घायल हो गई हैं। घायल महिलाओं को आनन फानन में पास के एक अस्पताल ले जाया गया, जहां दोनों को भर्ती किया गया। इस घटना के विरोध में धुरती रथ मेला घूमने आए लोग उग्र हुए, जमकर बवाल किया है। धक्का मारने वाले स्कूली बस में जमकर तोड़फोड़ कर दी गई। इसके बाद आक्रोशित भीड़ ने विधानसभा मार्ग को जाम कर दिया। मेला घूमने के लिए बड़ी मंगलवार को श्रद्धालु जगन्नाथपुर मंदिर पहुंचे थे। दोनों महिला भी मेले में आई थी। तभी विधानसभा की ओर से तेजी से स्कूल बस आ रही थी। रास्ता पार करने के दौरान बस में दोनों को धक्का मार दिया है। Jharkhand में पाँच दिन तक मध्यम बारिश। रांची समेत राज्य के कई हिस्सों में 22 जुलाई तक हल्के से मध्य दर्जे तक की बारिश होगी। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार इन दिनों मानसून गतिविधियां कमजोर हुई है, जिसके कारण बारिश सामान्य स्तर की होगी, जबकि आसमान में बादल छाए रहेंगे और दो या उससे अधिक बार हल्के से मध्य दर्जे की बारिश होने की संभावना इन दिनों बनी रहेगी।
मंगलवार को हुई बारिश भी राज्य के सभी हिस्सों में सामान्य ही रही है। राज्य में सुबह में झमाझम बारिश के बाद बीच में छिटपुट रूप से बूंदाबांदी रही, जबकि देर शाम तक बारिश नहीं हुई है। धन्यवाद।